Hello guys, again welcome you all to my YouTube channel Coding Pedia. Guys आज की वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो कि रहेगा हमारा debridement. ठीक है, ये जो टॉपिक है वो हमारा integumentary का पार्ट है। इंपॉर्टेंट क्या है गाइस कि आज के टाइम पे इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि अपना debridement में क्या चीज़ें हैं आपको फॉलो करनी है, जिससे आप क्या है ऑप्शंस को एलिमिनेट करोगे और अपने राइट आंसर तक पहुंचोगे। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, इसमें आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, debridement की क्या गाइडलाइन है, debridement के कौन कौन से इंपॉर्टेंट कोड्स हैं, ठीक है, उनको आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे, तो सारी चीज़ें आज की वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। ठीक है, मैं आपको कुछ क्वेश्चन भी सॉल्व करके दिखाऊंगा जिससे कि आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कैसे आप ऑप्शंस को एलिमिनेट करोगे अगर आपको क्वेश्चन मिलता है इस टॉपिक से रिलेटेड। ठीक है, यहाँ पे मैं आपको तीन से चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो सॉल्व करूंगा related to this topic with the help of elimination method, जिससे कि आपको क्लियर एंड क्रिस्प आइडिया लग जाएगा कि debridement का अगर क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है तो उसको आप कैसे जल्द से जल्द सॉल्व कर सकते हो। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बस पूरा देखिएगा, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि debridement से रिलेटेड क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व करोगे, क्या चीज़ों पर आपको फोकस करना है, कैसे आप एलिमिनेट करोगे, सारा कुछ आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। बस आपको क्या है वीडियो को पूरा देखना है। So without doing any further delay let's get started. Hello guys, आज की वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं जो कि हमारा किससे रहेगा, integumentary चैप्टर से। ठीक है, आज की वीडियो में जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे टॉपिक debridement से। ठीक है, इस टॉपिक से रिलेटेड मैं आपको बताऊंगा क्या गाइडलाइन रहने वाला है। ठीक है, कैसे आप अपने आंसर पे पहुंचोगे, क्या क्या चीज़ें आपको देखनी है। ठीक है, बस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करोगे। सबसे पहले गाइस बात करते हैं इंपॉर्टेंट कोड्स की। तो देखो debridement में हमारे इंपॉर्टेंट कोड्स हैं। ठीक है, ये हमारे कोड्स हैं जो कि debridement में आते हैं। ठीक है, तो आप इनको देख सकते हो कौन सा कोड किस लिए हम यूटिलाइज़ करते हैं। ठीक है, तो आप पढ़ सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको नहीं बताऊंगा, बट आप देख सकते हो क्या क्या कोड्स इसमें इंक्लूड हैं। ठीक है, ऐसे ही देखो कुछ और कोड्स हैं जो कि हमारे debridement में आते हैं, तो देख सकते हो ये भी कोड्स हैं जो कि हमारे debridement के पार्ट हैं। ठीक है, तो ये सारे कोड्स हमारे किस में आते हैं, debridement में आते हैं। ठीक है गाइस, तो आप इनको एक बार रीड कर सकते हो। ठीक है, अभी देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है आपके debridement में, आप अपने आंसर तक कैसे पहुंचोगे, किस चीज़ को आपको फॉलो करना है जिससे आप अपने राइट आंसर तक बहुत जल्दी पहुंच जाओगे। ठीक है, तो गाइस देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है वो है ये फ्लो चार्ट। ठीक है, ये मैंने आपको यहाँ पे बना के दिया है, इसकी मदद से क्या है हम क्वेश्चंस को भी सॉल्व कर सकते हैं और अपने ऑप्शंस को भी एलिमिनेट कर सकते हैं डायरेक्टली। ठीक है, तो गाइस देखो ये है हमारे डेब्रिडमेंट्स के कोड्स, ये सारे जो कोड्स हैं वो हमारे debridement के ही हैं। ठीक है, अब ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप का debridement है। ठीक है, सब में कुछ ना कुछ डिफरेंस रहता है। तो देखो सबसे पहला क्या है हमारा जो कोड है वन वन ट्रिपल ज़ीरो और वन वन ज़ीरो ज़ीरो वन, इनको हम जब कोड करेंगे जब हमारे सिनारियो में जो debridement है वो बेस्ड ऑन द परसेंटेज होगा। ठीक है, उस टाइम पे we have to code these codes. ठीक है, हम देखेंगे क्या हमारा अप्रोप्रिएट कोड है, उसके हिसाब से हम कोड करेंगे। ठीक है, अभी देखो हमारे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है गाइस वो है हमारा 11004, 11005 और 11006, ये वाली कोड रेंज, ठीक है। इसके साथ में ये भी हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट कोड रेंज है जो कि हमारी क्या है 11010, 11011, 11012 और ये वाली 11042 से लेके 11047। अब देखो हमें ये पता होना चाहिए इनमें क्या क्या डिफरेंस है, मतलब इन कोड रेंज में क्या डिफरेंस है, हमको ये पहले पता होना चाहिए, ठीक है। तो देखो जो हमारी ये पहली कोड रेंज है 11004 से लेके 11006 वाली, इनको हम कोड करेंगे बेस्ड ऑन द लोकेशन. इनको हम लोकेशन के बेस पे हम कोड करते हैं। क्या लोकेशन गिवन है आपके सिनेरियो में डेवलपमेंट की, उसके हिसाब से we have to code these code, ठीक है। वो हम देख लेंगे क्या है, उसके हिसाब से हम अप्रोप्रिएट कोड को कोड कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं अगली जो इंपॉर्टेंट कोड रेंज है वो है हमारी 11010 से लेके 11012, ठीक है। देखो ये हमारी जो कोड रेंज है ये हमारी किसके लिए आती है, ओपन फ्रैक्चर के लिए आती है, ठीक है। और इसमें हमें ये देखना पड़ता है कि हमारा जो डेवलपमेंट है वो कहाँ तक हुआ है, ठीक है। जो हमने डेवलपमेंट किया है वो कहाँ तक हुआ है। अगर देखो हमारा जो डेवलपमेंट है सबक्यूटेनियस टिश्यू तक हुआ है तो हम कोड करेंगे 11010 वाला कोड, ठीक है। अगर हमारा डेवलपमेंट है वो हमारा मसल तक हुआ है तो हम कोड करेंगे 11011, ठीक है। अगर हमारा डेवलपमेंट है वो अगर बोन तक हुआ है तो हम कोड करते हैं 11012, ठीक है। ये शॉर्ट ट्रिक हो गई जिससे आपको पता चलेगा कहाँ तक अगर हम डेवलपमेंट करेंगे तो कौन सा कोड अपने को कोड करना है, ठीक है। आपको बात समझ में आ गई। यहाँ पे हमें क्या है देखना है कि डेवलपमेंट कहाँ तक होगा, उसके हिसाब से we have to code the appropriate code, ठीक है। अब हम आ जाते हैं हमारे इंपॉर्टेंट अगले कोड्स पे जो कि हमारा क्या है 11042 से लेके 11047, ठीक है। देखो गाइस इनको हम कोड करेंगे बेस्ड ऑन द साइज, ठीक है। यहाँ पे क्या है साइज दिया होगा, ठीक है। आपको साइज चेक करना है, साइज के हिसाब से you have to code the appropriate code, ठीक है। जो कि हमारा साइज गिवन होगा किसमें होगा, स्क्वायर सेंटीमीटर में, ठीक है। अब देखो यहाँ पे साइज तो गिवन होगा, ये हमारा कीवर्ड होगा जिससे हमें समझ में आएगा कि ये वाली कोड रेंज अपने को कोड करना है, ठीक है। अब इसके साथ में हमें ये भी देखना पड़ेगा कि हमारा जो डेवलपमेंट है वो कहाँ तक हुआ है, ठीक है, और उसका क्या साइज है, ठीक है। दोनों चीज़ें हमें मैच करना पड़ेगा। तो देखो क्या है, हमारा जो डेवलपमेंट है अगर वो हमारा सबक्यूटेनियस टिश्यू तक हो रहा है तो हम कोड करते हैं 11042 वाला कोड, ठीक है। और इसका जो साइज़ है वो क्या है, 20 स्क्वायर सेंटीमीटर, ठीक है। अगर 20 स्क्वायर सेंटीमीटर से ज़्यादा होगा तो हम एड ऑन कोड करेंगे जो कि हमारा क्या है इसके साथ में 11045, ठीक है गाइस। ऐसे ही देखो हमारा अगला कोड है 11043। इसको हम जब कोड करेंगे गाइस जब हमारा डेवलपमेंट कहाँ तक हो रहा होगा, मसल तक हो रहा होगा। आपको सिनेरियो में देखना है, अगर आपका डेवलपमेंट स्क्वायर सेंटीमीटर में है और मसल्स तक हो रहा है तो आपका पहला कोड जाएगा वो जाएगा 11043, ठीक है। अगर आपका डेवलपमेंट सबक्यूटेनियस टिश्यू तक है, ठीक है, और उसका जो साइज दे रखा है वो कुछ भी हो सकता है, ठीक है, उसका जो पहला कोड जाएगा वो जाएगा 11042, ठीक है। ऐसे ही देखो हमारा अगला कोड है 11044। इसको हम जब कोड करते हैं गाइस जब हमारा डेवलपमेंट स्क्वायर सेंटीमीटर में गिवन हो सिनेरियो में, और वो डेवलपमेंट हमारा कहाँ तक होना चाहिए, बोन तक होना चाहिए, ठीक है गाइस। अगर बोन तक होगा तो हमारा पहला कोड जाएगा 11044 वाला कोड, ठीक है। और ये भी हमारा 20 स्क्वायर सेंटीमीटर के लिए होता है पहले। उसके बाद में अगर उसके साथ में अगर ज़्यादा साइज़ है तो उसके लिए हम एड ऑन कोड कोड करते हैं, जो कि हमारा क्या है इलेवन ज़ीरो फोर्टी सेवन, ठीक है। अब देखो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है गाइस, देखो अगर सेम टाइप का debridement हुआ है, मान लो सबक्यूटेनियस debridement हो रहा है, ठीक है, वो लेग पे हो रहा है, वो तुम्हारा थाई पे हो रहा है, वो तुम्हारा कहीं भी हो रहा है, ठीक है, अगर वो डिफरेंट डिफरेंट जगह पे हो रहा है, ठीक है, और सेम टाइप का debridement है, तो उसको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे, और ऐड करने के बाद में हम अप्रोप्रिएट कोड को कोड करेंगे, ठीक है। समझ में आ गई बात। ऐसे ही देखो मैं इसको अप्लाई करूंगा और आपको दिखाऊंगा, बस इंपॉर्टेंट है कि ये समझना, ठीक है गाइस। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम बात कर लेते हैं क्वेश्चंस की, जिससे आपको क्या है बेटर अंडरस्टैंडिंग लगेगी और आपको समझ में आएगा कि अगर debridement से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो उसको आप कैसे सॉल्व करोगे, ठीक है। तो गाइस पहला हमारा क्वेश्चन पढ़ो, पहला क्वेश्चन पढ़ लिया। पहले क्वेश्चन में जो हमारा debridement हुआ है बोन तक हुआ है, ठीक है, और उसका साइज़ कितना दे रखा है 25 सेंटीमीटर, ठीक है, 25 सेंटीमीटर साइज दे रखा है, और ये हमारा जो debridement है वो कहाँ तक हुआ है, बोन तक हुआ है, ठीक है। अगर हम सबक्यूटेनियस की बात करें तो हमारे दो debridement हुए हैं सबक्यूटेनियसली, एक हुआ हमारा राइट हील पे, ठीक है, दूसरा हुआ हमारा लेफ्ट हील पे। तो जो राइट हील पे हुआ है टेन स्क्वायर सेंटीमीटर है, ठीक है, जो लेफ्ट पे हुआ है वो हमारा कितना है फिफ्टीन, और टोटल मिला के जो सबक्यूटेनियस हो गया वो कितना हो गया ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव हो गया हमारा बोन के लिए, ट्वेंटी फाइव हो गया हमारा सबक्यूटेनियस के लिए, ठीक है गाइस। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब क्या है, हम अपने ऑप्शन पे आ जाते हैं, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, अगर हमारा स्क्वायर सेंटीमीटर के बेस पे हमारा अगर सिनारियो में दे रखा है debridement, ठीक है, तो उसके लिए हम कोड करते हैं इलेवन ज़ीरो फोर्टी टू से लेके eleven zero forty seven code range, ठीक है, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ठीक है। अब इसके बेस पे अगर आपको ये याद है तो हम क्या है ऑप्शन डी को डायरेक्ट एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है गाइस, क्योंकि ये स्क्वायर सेंटीमीटर का कोड नहीं है इलेवन ज़ीरो वन वन, ये हम कोड करते हैं बेस्ड ऑन द ओनली कि कहाँ तक debridement हुआ है, बट हमारी सिनारियो में तो साइज़ दे रखा है, तो साइज़ के लिए हमारा कोड रेंज है इलेवन ज़ीरो फोर्टी टू से लेके इलेवन ज़ीरो फोर्टी सेवन, ठीक है। तो इस बेस पे हमने ऑप्शन डी को एलिमिनेट कर दिया डायरेक्टली। अभी गाइज हमारे पास बचा option A B and C. जो बोन debridement का साइज़ है वो कितना है हमारे सिनारियो में, वो है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो देखो पहले ट्वेंटी सेंटीमीटर के लिए हम क्या कोड करते हैं बोन के, वो करते हैं इलेवन ज़ीरो फोर्टी फोर वाला कोड, ठीक है। तो ये कोड हमारा पहला जाएगा ही जाएगा, ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। और ये हमारा तीनों ऑप्शन में अवेलेबल है, तो हम किसी ऑप्शन को भी एलिमिनेट नहीं कर सकते, ठीक है। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था पहले ट्वेंटी सेंटीमीटर के लिए तो हमारा ये कोड जाता है इलेवन ज़ीरो फोर्टी फोर, ठीक है। अगर इससे ज़्यादा होगा तो हम एड ऑन कोड करते हैं, वो करते हैं इलेवन ज़ीरो फोर्टी सेवन, ठीक है, जो कि हमारा एड ऑन कोड जाता है किसके साथ में, कोड के इलेवन ज़ीरो फोर्टी फोर के, ठीक है, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया भी था, ठीक है। तो अगला जो पाँच सेंटीमीटर बचेगा तो वो हम कोड करेंगे हमारे कोड इलेवन ज़ीरो फोर्टी सेवन के साथ में, ठीक है, समझ में आ गया आपको। तो हमारा ये कोड भी जाएगा ही जाएगा, इस चीज़ से समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं हमारा इलेवन ज़ीरो फोर्टी सेवन किन किन ऑप्शन में अवेलेबल है, ठीक है।
अगर आप ऑप्शन ए देखोगे और ऑप्शन सी देखोगे तो इनमें ये वाला कोड अवेलेबल है ही नहीं, ठीक है। तो हम दोनों को डायरेक्टली एलिमिनेट कर सकते हैं कि हमारा 11047 कोड तो जाएगा बट दोनों ऑप्शन में अवेलेबल नहीं है, तो हम ऑप्शन ए और सी को डायरेक्ट एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी, ठीक है गाइस। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो देखो पहला कोड हमारा चला गया 11044 जो कि हमारा बी में अवेलेबल है, दूसरा हमारा जाएगा 11047, ठीक है। तीसरा हमारा जो कोड जाएगा वो जाएगा 11042। क्यों जाएगा गाइस? क्योंकि ये हमारा डेवलपमेंट कोड है किसके लिए? सबक्यूटेनियस के लिए, ठीक है। और इसमें भी साइज 25 दे रखा है, तो 20 के लिए तो हमारा 11042 चला गया, बचेगा 5 सबक्यूटेनियस के लिए, उसके लिए भी हम कोड करते हैं 11045, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी रहेगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अभी हम दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं गाइस, ठीक है, आपको उससे भी बेटर आइडिया लगेगा। तो देखो दूसरा क्वेश्चन आपने पढ़ा, दूसरा क्वेश्चन भी क्या है, debridement से रिलेटेड है, और ये भी हमारा किस टाइप का debridement है, स्क्वायर सेंटीमीटर के बेस पे, मतलब सेंटीमीटर दे रखा है यहाँ पे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे भी हमें देखना पड़ेगा कि debridement कौन सा है, कहाँ तक हुआ है। तो देखो हमारा जो debridement है, हमारा पहला debridement हुआ है वो हुआ है फेशिया तक, ठीक है। तो फेशिया तक हुआ है, उसका जो साइज दे रखा है यहाँ पे 12 सेंटीमीटर दे रखा है, ठीक है। पहली चीज़ समझ में आ गई। दूसरा जो debridement है वो हुआ है हमारा सबक्यूटेनियसली, ठीक है। और जो सबक्यूटेनियसली हुआ है वो पहला हुआ है हमारा लेफ्ट शोल्डर पे, जो कि हमारा कितना है 8 सेंटीमीटर, ठीक है। दूसरा है हमारा कितना 16 सेंटीमीटर, जो कि हमारा किसके लिए आता है गाइस, लेफ्ट लोअर लेग के लिए, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था सबक्यूटेनियसली हमारे दो हो रहे हैं debridement, तो दोनों को हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। 16 प्लस 8 को हम ऐड करते हैं तो हमारा क्या जाएगा गाइस, 24 हो गया, ठीक है। एक हो गया हमारा 12, एक हो गया हमारा 24, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब हम आते हैं सीधे ऑप्शन पे, उनको करते हैं एलिमिनेट, ठीक है। तो देखो हम ऑप्शन डी को डायरेक्ट एलिमिनेट कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि इन्होंने क्या किया, 11042 जो हमारा पेरेंट कोड है उसके साथ में क्या है, मॉडिफाइड दो टाइम दे दिया है, तो ये कभी भी हमारा राइट आंसर नहीं होगा, ठीक है। ऐसे हमारा कभी भी कोड नहीं जा सकता, ठीक है। हमने ऑप्शन डी को एलिमिनेट कर दिया है, ठीक है। अब बात करते हैं option A B and C, ठीक है। अब देखो गाइज हमारा जो पहला कोड है वो जाएगा 11043, वो क्यों जाएगा गाइज, वो जाएगा हमारा किसके लिए, वो जाएगा 12 सेंटीमीटर के लिए, जब हमारा debridement फेशिया तक होगा और वो पहला जो साइज दे रखा होगा उसका 20 सेंटीमीटर होना चाहिए। तो हमारा debridement फेशिया तक हो रहा है, ठीक है, साइज यहाँ पे 12 सेंटीमीटर है, तो पहला कोड चला गया हमारा 11043, तो ये वाला कोड हमारा जाएगा ही जाएगा। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई, ठीक है। अभी हमारा दूसरा जो debridement हुआ वो सबक्यूटेनियसली हुआ, उसका जो साइज कितना है गाइस, वो है 24, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। अब सबक्यूटेनियस के लिए पहला कोड कौन सा जाता है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, वो जाता है गाइस हमारा 11042, ठीक है। अगर हमारा debridement सबक्यूटेनियसली हो रहा है और वो स्क्वायर सेंटीमीटर में है, तो हमारा जो पहला कोड जाता है वो जाता है 11042 20 स्क्वायर सेंटीमीटर के पहले, ठीक है। बट हमारे सिनेरियो में कितना है, 24 है, तो पहला कोड तो ये चला गया। अब बचेगा हमारे पास 4, ठीक है, 4 भी तो बचा ना, 16 प्लस 8 करके हो गया 24। तो पहले 20 के लिए तो हमने 11042 को कोड कर दिया यहाँ पे, ठीक है। बचेगा हमारे पास 4, तो उसके लिए हमारा एड ऑन कोड हम कोड करते हैं, जो कि हमारा क्या है forty five, और हमें पता है कि eleven zero forty five we have to code with eleven zero forty two, जो कि हमारा क्या है, एड ऑन कोड है इलेवन ज़ीरो फोर्टी फाइव, ठीक है। तो हमारे ये तीनों कोड जाएंगे, तो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब देखो ऑप्शन बी देखो, इसमें क्या है इलेवन ज़ीरो फोर्टी फाइव दे रखा है और इलेवन ज़ीरो फोर्टी टू दे रखा है। देखो ऑप्शन तो ठीक है, बट इसमें एक ऑप्शन हमारा मिसिंग है जो कि हमारा debridement हो रहा है फेसिया तक, ठीक है, और उसका जो साइज है ट्वेल्व सेंटीमीटर, तो ये वाला कोड हमारा ऑप्शन बी में नहीं है, तो इसको भी हम डायरेक्ट एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है गाइस। बात करें ऑप्शन सी की, तो इलेवन ज़ीरो फोर्टी थ्री के साथ में दे रखा है इलेवन ज़ीरो फोर्टी सिक्स, ठीक है। तो हमारा जो कोड है इलेवन ज़ीरो फोर्टी सिक्स तो यहाँ पे जाएगा ही नहीं, क्यों? क्योंकि ये हमारा इसके साथ अप्रोप्रिएट कोड नहीं है, ठीक है, तो ये भी हमारा मैच नहीं करेगा। तो इस तरीके से क्या है, हम सी को भी एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। ऑप्शन ए हमारा कैसे राइट आंसर है ये मैं आपको बता चुका हूँ। फोर्टी थ्री हमारा फेशिया के लिए जाएगा, फोर्टी टू हमारा पहले स्क्वायर सेंटीमीटर सबक्यूटेनियस के लिए जाएगा, बचेगा फोर, उसके लिए हम एड ऑन कोड करते हैं जो कि हमारा क्या है इलेवन ज़ीरो फोर्टी फाइव। तो इस तरीके से हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, ठीक है गाइस। अब बात कर लेते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है इस टॉपिक से रिलेटेड, ठीक है। तो देखो ये क्वेश्चन पढ़ लिया आपने, इसमें देखो हुआ क्या है, इसमें हमारा क्या है debridement हुआ है, ठीक है। एक debridement हुआ है वो हुआ है सबक्यूटेनियसली, और उसका जो साइज दे रखा है टोटल वो दे रखा है थर्टी फाइव स्क्वायर सेंटीमीटर, ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। दूसरा debridement हुआ है वो हुआ है फिफ्टीन स्क्वायर सेंटीमीटर, ठीक है, और वो कहाँ तक हुआ है debridement हमारा बोन तक, ठीक है। तो हमें बोन के लिए कोड करना पड़ेगा और हमें सबक्यूटेनियस के लिए कोड करना पड़ेगा। बोन का साइज है फिफ्टीन, सबक्यूटेनियस का साइज है थर्टी फाइव, ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। बोन का हमारा जो पहला कोड जाएगा बोन के लिए वो कौन सा है गाइस, वो हमारा इलेवन ज़ीरो फोर्टी फोर, ठीक है, ये कोड हमारा जाएगा ही जाएगा। अब हम आते हैं पहले ऑप्शन पे और करते हैं एलिमिनेट, ठीक है। अब हम देखते हैं गाइस कि जो हमारा कोड है इलेवन ज़ीरो फोर्टी फोर कौन कौन से ऑप्शन में है, कौन से में नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमारा ये वाला कोड तो जाएगा, ठीक है, वो क्यों जाएगा, क्योंकि हमारा जो debridement है वो बोन तक हुआ है, तो बेस्ड ऑन द फैक्ट हमारा ये कोड जाना चाहिए। अब हम देखते हैं कौन कौन से में ये है, कौन से में नहीं है, जिनमें होगा उनको रखेंगे, उसके अलावा एलिमिनेट करेंगे, ठीक है। तो हमने ऑप्शन ए को एलिमिनेट कर दिया, क्यों, क्योंकि यहाँ पे debridement बोन तक हुआ है, ठीक है, और उसका जो साइज़ है फिफ्टीन स्क्वायर सेंटीमीटर है, बट वो वाला कोड इन ऑप्शन में अवेलेबल है ही नहीं पहले वाले में, ऐसे ही ना दूसरे में अवेलेबल है इलेवन ज़ीरो फोर्टी फोर, जो कि हमारा कोड जाएगा ही जाएगा, ठीक है। हमने ऑप्शन बी और ऑप्शन ए को बिना देखे एलिमिनेट कर दिया। बस हमें ये पता होना चाहिए कि बोन debridement का कोड हमारा कौन सा है इलेवन ज़ीरो फोर्टी फोर, ठीक है, जो कि इन दोनों ऑप्शन में पहले और दूसरे में अवेलेबल था ही नहीं, तो हमने दोनों को एलिमिनेट कर दिया, ठीक है। बचा हमारे पास सी एंड डी, ठीक है। अब इसमें हम एलिमिनेट करेंगे तो देखो यहाँ पे क्या है इलेवन ज़ीरो फोर्टी टू, इन्होंने दो टाइम दिया है, हम इनको दो टाइम कोड कर ही नहीं सकते, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था पेरेंट कोड को दो बारी मॉडिफायर के साथ वी कैन नॉट यूज़, तो हमने सी को भी एलिमिनेट कर दिया। राइट आंसर है हमारा यहाँ पे वो है ऑप्शन डी, ठीक है। अब वो क्यों है, तो देखो पहला जो कोड है वो हमारा 11044 तो जाएगा, जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। वो क्यों जाएगा? क्योंकि debridement हुआ है बोन तक और उसका साइज़ कितना है, 15 स्क्वायर सेंटीमीटर। पहले 20 के लिए हम हमारा ये वाला कोड करते हैं तो हमारा ये कोड चला गया, ठीक है। दूसरा जाएगा हमारा 11042, वो हमारा किसके लिए है, वो हमारा debridement सबक्यूटेनियस टिश्यू के लिए और पहले 20 स्क्वायर सेंटीमीटर के लिए, ठीक है। तो हमारा पहला कोड ये चला गया। उसके साथ में हमारा एड ऑन कोड जाएगा 11045, ठीक है। और ये हमारा एड ऑन कोड जाता है हमारा कब, जब हमारा एडिशनल 20 स्क्वायर सेंटीमीटर गिवन हो, ठीक है। और अगर हम देखेंगे तो 35 है, 35 में से पहला 20 तो हमारा पेरेंट कोड 11042 के साथ में चला गया, बचा हुआ 15 स्क्वायर सेंटीमीटर हमारा जाएगा एड ऑन कोड 11045 के साथ में, मॉडिफायर यूज़ नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि एड ऑन कोड के साथ में कभी भी मॉडिफायर नहीं जाता। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी। आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस किस तरीके से आप इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे। आपको बस यही देखना है कौन से टाइप का debridement है, ठीक है। वो based on the square centimetre है, based on the square centimetre होगा तो हमारा 11042 से लेके 11047 वाला कोड जाएगा। अगर वो स्क्वायर सेंटीमीटर में नहीं है तो हमारा कोड रेंज जाएगा दूसरा वाला, ठीक है, जिसमें हम देखेंगे कि हमारा debridement कहाँ तक हुआ है, तो उसके हिसाब से हम अप्रोप्रिएट कोड करेंगे, ठीक है गाइस। मेन जो है इसमें वो है हमारा ये वाला फ्लो चार्ट, आपको ये फ्लो चार्ट आना चाहिए, ठीक है। इस फ्लो चार्ट को बहुत अच्छे से देख लो और इसको याद कर लो, अगर आपको ये याद है तो आप बहुत जल्दी एलिमिनेट कर सकते हो, ठीक है। और गाइज आज की वीडियो में केवल इतना ही। If you like my video please hit the like button, share and subscribe my channel for further videos related to cpcexam. Thank you guys.